इस वीडियो में हम वाइरसिस की स्टेडी करने जा रहे हैं। इस वाइरसिस की बैक्टिरिया को इंफेक्ट कर सकते हैं। इस वाइरसिस की बैक्टिरियो में वाइरसिस स्टेडी की बैक्टिरियो में होते हैं। Viruses, Parasites यानी पड़जीवी होते हैं, जो दूसरी Living Cells में खुद को Reproduce करते हैं. Viruses, Host Genetic Mechanary को Hijack करके Viral Genetic Material को Reproduce करते हैं. Virus particles की मात्रा ज़्यादा होने से Host Cell की Death हो जाती है, जिससे Viral Particles Release होते हैं, जो दूसरी Cells को Infect करते हैं. Released Viral Particles दूसरे लोगों को भी infect कर सकते हैं वास्तव में virus host cell को दो अलग अलग तरह से attack कर सकता है इसे हम इस वीडियो में डीटेल में देखेंगे Viruses से humans में कई तरह की बिमारियां होती हैं हमारे immune system यानी प्रितरक्षा तंत्र के मजबूत होने के कारण viruses हम पे attack नहीं कर पाते Immune system वाइरस को trace करके उसे cell में घुसने से पहले ही destroy कर देता है Infection शुरू होने के बाद भी हमारा immune system वाइरस को destroy कर देता है जिससे infected object recover करना शुरू कर देता है कई बार immune system वाइरस को destroy नहीं कर पाता जिससे objects को permanent damage या object की death तक हो जाती है ऐसा माना जाता है कि 1918 में Spanish flu वाइरस के कारण दुनिया भर में 50 million मौतें हुई थी scientists ने बहुत से वाइरस के against vaccinations डेवलप किये है vaccination के कारण ही smallpox यानी चेचक जैसे वाइरस पूरी तरह से खत्म हो चुके है हलांकि HIV जैसे वाइरस का वैक्सीन अभी भी हमारे लिए एक बड़ा challenge है क्या आपको पता है कि हम वाइरस की treatment के लिए antibiotics का इस्तिमाल नहीं कर सकते antibiotics से सिफ bacterial infection या treatment किया जाता है तो अगर आपको cold या flu है तो आपको antibiotics नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इससे आपको कोई फाइदा नहीं होने वाला है वाइरस के against कुछ antiviral drugs डेवलप की गई है HIV जैसे वाइरस के against डेवलप किये गए antiviral drug का इस्तिमाल HIV से infected object को हमेशा के लिए करना पड़ता है तो इस वीडियो में हमने वाइरस के बारे में जाना ये simple organism होते हैं जो हमारी body को बुरी तरह infect